दोस्तो आपने ship यानी पानी के जहाज को देखा होगा आपने एरो प्लेन को भी उड़ते जरूर देखा होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि एरशिप क्या होता है और इसे aviation industry का future क्यों खहा जा रहा है दरसल हवाई जहाज या हेलिकॉप्टर को हवा में उड़ने के लिए दो तरह से बल लगाना पड़ता है पहला ग्रैविटी के अगेंस्ट वर्टिकल अपलिफ्टमेंट के लिए और दूसरा होरिजॉंटल मुव्मेंट के लिए एर शिप में जहाँ ग्रैविटी के अगेंस्ट वर्टिकल अपलिफ्टमेंट के लिए हाइड्रोजन या हीलियम के टैंक लगा दिये जाते हैं वहीं शिप को आगे बढ़ाने के लिए एक मामूली प्रॉपलर एंजिन का प्रियोग किया जाता है इसे आप होट एर बैलून और हवाई जहाज का हाइब्रिट भी मान सकते हैं कहीं से भी टेक आफ और कहीं पर भी लैंडिंग की सुविधा इंधन की कम जरूरत और सौर उर्जा से संचालन में सहच ताव इसे खास बनाती है भारत में DRDO की एक प्रियोक्षाला Aerial Delivery Research and Development Establishment मानो रहे छोटे एरशिप सिस्टम का विकास कर रही है